हेलो गाइस यार, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे और बिल्कुल सेफ होंगे गाइस। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, आपका भाई लेकर आ चुका है एक बहुत ही ऑसम वीडियो जो कि tips and tricks की होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे पांच tips and tricks के बारे में जिनको यूज करके आप अपने फ्रेंड्स को बहुत ही ज्यादा इंप्रेस कर सकते हो और बहुत ईजिली एनिमीज को अलग-अलग लोकेशंस पे मार सकते हो और उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने उन्हें कहां से मारा, ठीक है। और इसमें हम इस वीडियो में सिर्फ हम बंदों को मारने के बदले हम थोड़ा बचने के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि मरने मारने के साथ-साथ हमें बचना भी पड़ता है, ठीक है। तो मारने की tips भी होगी और बचने की tips भी होगी। तो वीडियो बिल्कुल एंड तक देखते रहना और जिन्होंने लाइक नहीं किया है अभी तक तो एक लाइक भी करते रहना यार गाइस, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहला ट्रिक हमारा होने वाला है जो कि स्कूल में होने वाला है। स्कूल बहुत ही बंदे जाते हैं, मैप के बिल्कुल सेंटर में होता है स्कूल, और स्कूल में ये ट्रिक बहुत ही ऑसम वर्क कर रही है। अगर आपको ये ट्रिक का काम करवानी है तो इस हॉल के आपको बगल वाले रूम में आ जाना है, जैसा कि आपने वीडियो में देखा। अपने बंदे को पीछे जाके लेटने को कहना है और आप देख सकते हो हम बूम गाइस हम अंदर आ चुके हैं और वो भी स्टेयर्स के अंदर। तो आप देख सकते हो बिना टाइम वेस्ट किए आपको मैं बिल्कुल tips and tricks बताऊंगा और कुछ भी नहीं। तो देख सकते हो सामने एक बॉट आ चुका है बाहर, वो भी मुझे स्पॉट नहीं कर पा रहा क्योंकि मैं बिल्कुल स्टेयर्स के अंदर हूं। देखो आर पार दीवार है तो ऑब्वियसली बॉट मुझे मार नहीं सकता, ना ही कोई बंदा स्पॉट कर पाएगा, उसे मेरे फुटस्टेप्स की आवाज आएगी, फुटप्रिंट आएगा मैप में, बट वो मुझे मार नहीं पाएगा। ये है BIG WIN JELLY- गेम। इस गेम में आप ढेर सारे पैसे कमा सकते हो, वो भी गूगल प्ले और पेपाल गिफ्ट कार्ड में। यहाँ पे आपको अंदर आना है इस गेम के अंदर और इनवाइट पे क्लिक करना है। जो आपको invite code आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, सिंपली वही invite code आपको नीचे डाल देना है। जैसे ही आप डालोगे तो सारे फीचर्स इस ऐप के अनलॉक हो जाएंगे जो पहले आपको नहीं दिख रहे थे। तो जैसा कि आप देख सकते हो ढेर सारे ऑप्शंस आ चुके हैं। इस गेम में आपको सिंपल पजल सॉल्व करने हैं और उन पजल्स के बदले आपको ढेर सारे पैसे मिलने वाले हैं। तो जैसा कि हम पहला पजल सॉल्व कर रहे हैं और यहाँ पर देख सकते हो हमें टू पॉइंट थर्टीन डॉलर का गूगल प्ले गिफ्ट कार्ड मिल चुका है। ऐसी गिफ्ट कार्ड्स मिलेंगे हमें गूगल प्ले के और पेपाल के भी, दोनों को आप इजीली रिडीम कर सकते हो। बस आपको हंड्रेड डॉलर्स जमा करने होंगे। मिनिमम रिक्वायरमेंट हंड्रेड डॉलर्स की होगी, आप इजीली इसे रिडीम भी कर पाओगे। और साथ ही साथ अपने दोस्तों को रेफर करके भी आप ढेर सारे पैसे अर्न कर सकते हो यहाँ पर। तो जाओ यार जरूर डाउनलोड करो, link is in the description guys. अगर कोई रियल बंदा भी आ जाता है तो बॉट स्पॉट नहीं कर पा रहे, बॉट नहीं आ पा रहे मेरे पास, तो रियल बंदा तो छोड़ ही दो गाइस, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो मेरा फ्रेंड है। इस ट्रिक के लिए आपको एक टीममेट तो चाहिए होगा, आप इसे सोलो में नहीं कर पाओगे, डुओ या स्क्वाड में ही आप इसे कर सकते हो। और बाहर निकलना है तो सिंपली आपको दीवार के पास आके जंप बटन प्रेस करना है और बूम गाइस आप बाहर आ जाओगे। नेक्स्ट टिप हमारी होने वाली है, ये आप हाउस देख सकते हो, ब्लू कलर का हाउस है और ये बहुत जगह पे मिल जाता है और इसकी ट्रिक मैं आप सबको बताने वाला हूँ, ठीक है। होता क्या है कि जब हम इस घर पे पुश करते हैं तो यहाँ पे बंदे सीढ़ियों में बैठे होते हैं या सीढ़ियों के पीछे यहाँ पे दीवार पे टीपीपी लेकर खड़े होते हैं गाइस, और जैसे ही हम सीढ़ियों से ऊपर चढ़ते हैं हमें आराम से टीपीपी लेकर मार देते हैं वो लोग, और क्योंकि पता है टीपीपी में बेनिफिट होता है, उस बंदे पे ज्यादा एडवांटेज होता है, तो हम कैसे उसे मारें, तो हमें सिंपली इस दीवार पे चढ़ना है और एक जंप करना है और यहाँ पे आप लेज ग्रैब करके चढ़ जाओगे बहुत ही इजीली। अंदर जितने भी बंदे बैठे हैं उन्हें कोई अंदाजा तक नहीं होगा कि आप यहाँ तक आ चुके हो। आप सिंपली अंदर जंप करोगे, कहीं भी बंदे हैं आप उन्हें इजीली स्पॉट करके मार सकते हो। कहीं भी बैठा है, अगर वो इसके पीछे टीपीपी ले रहा है तो उसे मार सकते हो, सीढ़ियों के ऊपर बैठा है तो वहां, और अगर बालकनी में के बगल वाले रूम में है तो वहां भी आप इजीली उसे फिनिश कर सकते हो। और इससे बढ़िया ट्रिक इस घर के लिए तो बिल्कुल हो ही नहीं सकती है, ठीक है। तो ये एक ट्रिक हो गई हमारी बंदों को ऊपर चढ़ के मारने की। तो दूसरी बचने की ट्रिक की अगर हम बात करें तो सिंपली आप वापस से यहाँ पर आ सकते हो। जब आप पे रश हो पूरी स्क्वाड का तो आप सिंपली यहाँ पर आप आकर इस शेल्टर के ऊपर लेट सकते हो, मतलब ये जो बना हुआ है इसके ऊपर आप छज्जा बोल सकते हो जैसे कि, तो इसके ऊपर आप आराम से लेट जाओगे कवर लेके। आपको सिंपली बाहर के एनिमीज से बचना होगा, लेकिन अगर कोई भी बंदा घर के अंदर रश कर रहा है या कोई भी स्क्वाड रश कर रही है और आप अकेले हो, वन we four का सिचुएशन है या वन we three का, तो आप इजीली वहां पर आराम से सेफली बच सकते हो, कोई बंदा स्पॉट नहीं कर पाएगा, ये मेरी गारंटी है। बस आपको बाहर वाले एनिमीज से बचकर वहां पर रहना होगा। तो हमारी अगली ट्रिक होने वाली है, आप देख सकते हो इस बिल्डिंग के ऊपर चढ़ने का कोई भी स्टेयर्स नहीं है, तो हमें सिंपली बालकनी में आना है, एफपीपी में थोड़ा सा करना होगा हमें, और एफपी में जैसे ही आप करते हो वैसे ही आपको थोड़ा सा अपने आप को एडजस्ट करना है गाइस, और ये जो पीछे थोड़ा हल्का ना और जंप प्रेस करना है और बूम गाइस आप लेज ग्रैब करके ऊपर आराम से चढ़ जाओगे। और यहाँ पे जितने भी एनिमीज हैं आप उन्हें इजीली स्पॉट करके फिनिश कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। जैसा कि आप देख सकते हो सामने अगर एनिमीज हैं, आ, उनके पास हायर ग्राउंड का एडवांटेज है, तो आप भी इस घर पे बैठकर हायर ग्राउंड का एडवांटेज ले सकते हो, क्योंकि आप घर के अंदर रहकर बंदों को घास में स्पॉट करना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाता है इस घर में बैठ के। बट अगर आप छत में चढ़ जा रहे हो तो फिर तो आपके पास एडवांटेजेस ही एडवांटेजेस हैं। हर घर में कहीं भी अगर बंदे इस घर में है तो आप इजीली यहाँ पे टीपीपी लेकर आराम से हायर ग्राउंड का एडवांटेज लेकर आप उन्हें मार सकते हो। इस घर में है तो इस घर की सीढ़ियों पे अगर बैठा है तो वहां पे भी मार सकते हो, बालकनी में है तो आप बालकनी में भी मार सकते हो। तो आपके पास बहुत ज्यादा एडवांटेज हो जाता है अगर आप इस घर के ऊपर चढ़ जाते हो। या फिर अगर एनिमीज पुश करते हैं तो आप सिंपली इस घर के ऊपर चढ़कर लेट जाओ और बिल्कुल मजे करो यार, और बिल्कुल सरवाइव करो, क्योंकि हमें पता है।
सिर्फ मारना गेम नहीं है, हमें सरवाइव भी करना है। और बहुत टाइम ऐसा सिचुएशन आता है कॉम्पिटिटिव, आप देखते हो गाइस, वहां पे प्रो प्रो प्लेयर्स को भी सरवाइव करना होता है और वो उसके लिए पोजीशंस ढूंढते हैं अलग-अलग जहां पे वो सरवाइव कर सके। तो ये ट्रिक आपको वहां पर काम आएगी। तो हमारी अगली ट्रिक होने वाली है बिल्कुल स्कूल्स में। हमने स्कूल्स के मेन बिल्डिंग का ट्रिक आपको बता दिया, वो स्टेयर्स के नीचे आप आराम से सेफ रह सकते हो बिना किसी को मारे और बिना किसी से मरे। और दूसरी ट्रिक हमारी होने वाली है यहाँ पर, जो कि स्विमिंग पूल वाला बिल्डिंग है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बार ऐसा होता है कि बंदे होल्ड करके बैठे होते हैं, सीढ़ियों पे उन्होंने टीपीपी लिया होता है, कैंप कर रहे होते हैं इस बिल्डिंग में। बट आपका सीढ़ियों से ऊपर चढ़ना एक बहुत बड़ी गलती होती है, उनके पास टीपीपी का एडवांटेज होता है और इजीली वो बंदे आपको मार सकते हैं। तो आपको सिंपली यहां से इस तरीके से ऊपर चढ़ना है, इस दीवार से आपको चढ़ना है। थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि जैसे ही आप इस दीवार पे चढ़ोगे आपका बंदा हवा में आ जाएगा, तो आपको एक बार और जंप प्रेस करना है और बूम गाइस आप इस दीवार पर चढ़ जाओगे। सामने आपको लेज ग्रैब करना है, तो उसके लिए आप सिंपली जंप करो, थोड़ा सा लेफ्ट साइड में जंप करना ताकि बंदा आपका लेज ग्रैब कर सके और यहां से भी लेज ग्रैब करके आप ऊपर आ जाओगे। और सिंपली आप देख सकते हो अगर यहाँ कोई बंदा है तो आप उसे इजीली स्पॉट कर सकते हो। कोई बंदा दौड़ कर जा रहा है सामने से, यहाँ पर, या फिर उस सीढ़ियों के सामने टीपीपी लेकर बैठा है, ठीक है, कैंप कर रहा है, तो आप इजीली यहां से भी उसे मार सकते हो। दूसरी चीज अगर बात करूं तो यहां पर नीचे अगर सीढ़ियों पे कोई बैठे हैं या फिर होल्ड करके बैठे हैं तो आप इजीली उन्हें फिनिश कर पाओगे। तो एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक हो सकती है, अगर आप इसे गेम में यूज करते हो तो बहुत ही बढ़िया बात होने वाली है। तो अब चलते हैं हमारी लास्ट ट्रिक की तरफ, जो कि होने वाला है मिलिट्री बेस में। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो ये सामने एक बड़ा सा तवा आपको दिख रहा है। आप इसे तवा ही कहोगे, मुझे तो पता नहीं ये क्या है एक्चुअली। ये पैन बोल सकते हो आप इसको, ये पैन रोटी, रोटी गर्म करने वाला तवा है, ये ऐसे प्रेस करेगा। तो आपको इसके ऊपर चढ़ने के लिए सिंपली कुछ भी नहीं करना है, जंप करना है और ऊपर एरो को ऊपर रखना है और आगे बढ़ते जाना है। सिंपल है गाइस, आपको देखकर ही समझ आ रहा होगा, मेरे को बताने की भी जरूरत नहीं क्योंकि आप लोग बहुत समय से पबजी खेल रहे हो। आप कोई चीज एक बार देख लेते हो तो मुझे पता है मेरे सब्सक्राइबर्स के बारे में, क्योंकि हम डेली स्ट्रीम पर उनके साथ खेलते हैं तो हमें पता है हमारे सब्सक्राइबर्स बिल्कुल प्रो हैं, तो हमें कोई जरूरत नहीं है उतना ज्यादा बताने की। तो आप इस एक बार अगर इसके ऊपर चढ़ जाते हो तो आपके पास यहाँ पर हाइट एडवांटेज बहुत ज्यादा हो जाता है, हाई ग्राउंड का एडवांटेज। अगर आप यहाँ लेट जाओ तो आपको सी बिल्डिंग से तो कोई बंदा स्पॉट नहीं कर सकता, ना ही राइट वाले ऑफिस की तरफ से। बस आपको ध्यान देना है तो आपको पीछे वाले साइड पे आपको ध्यान देना है, वरना आपको कोई भी कहीं भी स्पॉट नहीं कर पाएगा अगर आप यहाँ पर एक बार भी लेट जाते हो तो। दूसरी अगर बात करें, अगर ऑफिस में सामने बंदे हैं तो वहां पे आप इजीली उन्हें स्पॉट कर सकते हो। सी बिल्डिंग की छत पे बंदे हैं या सी बिल्डिंग से कोई बाहर से दौड़ कर जा रहा है, बस आपको बचना है तो इस बिल्डिंग से बचना है। यहां पर अगर कोई बंदा नहीं है तो आप इजीली इसके ऊपर चढ़ जाओ और आराम से बूम बाम बंदों को स्पॉट करो, क्योंकि यहाँ पर बैठकर स्पॉट करना आपको पता है यहाँ से बहुत सारे बॉट्स आते हैं और जब आप अपने टीममेट्स के साथ खेलते हो तो आपके टीममेट्स इजीली आपका बॉट का किल भी चोरी कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर आराम से बैठ जाओ, क्योंकि आपको हर जगह यहाँ से देख सकते हो आप, कोई ऐसा लोकेशन नहीं है जो यहाँ से आप देख नहीं सकते। दूर दूर तक आपको दिखेगा, कहीं से भी कोई बॉट बंदा आ रहा है तो आप इजीली उसे स्पॉट करके मार सकते हो बिना किसी दिक्कत के। तो यही है गाइस एक लास्ट ट्रिक हमारा, बस आपको इस घर से बचना है। आपके सामने कहीं भी अगर एनिमीज हैं तो आप इजीली यहाँ से टीपीपी ले सकते हो, इजीली उनके कवर से, आ, फायर से बच सकते हो। तो यहाँ पर बहुत ही बढ़िया ट्रिक ये भी हो सकती है आप सबके लिए। तो कैसी लगी गाइस ये ट्रिक्स? मेरी वीडियो को अगर लाइक नहीं कराया गाइस आपने और एंड तक वीडियो देख रहे हो तो जरूर से एक लाइक कर देना, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है और हमारी वीडियोस देख रहे हैं तो जरूर से एक बार चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना गाइस, क्योंकि आपको ऐसे ही ऑसम कंटेंट्स यहाँ पे रेगुलरली देखने को मिलने वाले हैं। आप सबको जैसा कि पता है आपका भाई ऑलरेडी स्ट्रीमिंग चालू कर चुका है, जो कि पिछले 15 दिन से हमने स्ट्रीमिंग चालू कर दी है और रेगुलरली अब हम यहाँ पर tips and tricks की वीडियोस और गेम प्ले की वीडियोस भी डालने वाले हैं। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल में कर देना गाइस, ताकि आपको रेगुलरली हमारी नई वीडियोस की सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए टाटा बाय बाय।